हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके YouTube channel INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, थंबनेल में आपने पढ़ ही लिया है कि एक ऐसी कंपनी जहां पर PROMOTERS ने एक महीने के अंदर अंदर हिस्सेदारी बढ़ाई है। ओके, जून, जून में हिस्सेदारी कुछ और थी, अगस्त का डेटा आया, अगस्त का डेटा में हिस्सेदारी कुछ और है। एज वेल एज अगर हम बात करें, FIIS भी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, DIIS भी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं और पब्लिक के पास से हिस्सेदारी लगातार कम होती हुई नजर आ रही है। और PROMOTERS ने आ, आ, कोई थोड़े बहुत शेयर नहीं खरीदे, पूरे साढ़े तीन परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर ज्यादा की हिस्सेदारी खरीदी है। तो कौन सी कंपनी है, कौन सा शेयर है, क्या हमें लेना चाहिए या नहीं, क्या इससे पहले हमने बात करी है या नहीं, उन सभी चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि हम वीडियो बनाए आपको वीडियो मिले। बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन को हिट नहीं कर रखा, बेल आइकन हिट कर लीजिए। और बहुत सारे लोग वीडियोस देखते हैं बस सब्सक्राइब नहीं करते, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नहीं जा रहा, बट हमारा हौसला बढ़ जाता है। तो आप वीडियोस देखते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए और दूसरों के साथ शेयर करिए। तीन वीडियो आज की डेट में आ चुकी है, तो सबने यहाँ पर तहलका मचा रखा है, जाके एक बार देखिए शेयर को तो आपको पता चलेगा। अब जिस शेयर से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं उस कंपनी की तरफ आ जाते हैं। तो हम जिस शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं उसमें आप देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया, पहले 62.32% थी हिस्सेदारी, पहले पॉइंट में कुछ बढ़ाई, point one, one percent, point zero one percent, point zero two percent, फिर थोड़ी सी हिस्सेदारी बढ़ाई और देखिए यहाँ पर फिर हिस्सेदारी बढ़ाई। और अभी देखेंगे तो यहाँ पर अभी तो पॉइंट में बढ़ रही थी, अब सीधे और ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आई, 63 से 67% की हिस्सेदारी हो गई है। तो यहाँ पर कंपनी के PROMOTERS ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, जून में कुछ और थी, अगस्त में कुछ और है। यहाँ पर FIIS जो नहीं थे, 0% की हिस्सेदारी थी, उनके पास ही हुई 1% की हिस्सेदारी आ गई। गवर्नमेंट के पास यहाँ पर देखिए लगभग 0.3% की हिस्सेदारी है और पब्लिक के पास देखिए 31, मतलब पब्लिक यहाँ पर बेचती हुई नजर आ रही है। और बड़े बड़े लोग, अगर हम बात करें PROMOTERS खुद खरीद रहे हैं और पब्लिक के पास से हिस्सेदारी जा रही है। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल ये है कि यहाँ पर शेयर अच्छा होता हुआ नजर आ रहा है। कुछ ग्रुप थे जो पहले थे, ओके, वो थक गए होंगे इस शेयर को देख के। क्यों? क्योंकि ये शेयर ने कुछ मूवमेंट नहीं करी, केवल वहीं पर ही अटका हुआ है। बट ये एक अपॉर्चुनिटी रहती है, ये एक सेंटिमेंटल रहता है, ये एक टेक्निकल बताता है कि यहाँ पर से एक शेयर भागने वाला है। ओके, जिस कंपनी से रिलेटेड बातें कर रहे हैं उसका नाम है SMC GLOBAL SECURITIES। काफी बार वीडियोस बनाई है, बार बार वीडियोस बनाई है, बार बार वीडियोस बना के बातें करी है। यहाँ पर बात करें, ये company all around the world काम करती हुई नजर आती है। आ, हर जगह इसके यहाँ पर आपको ऑफिसेस मिल जाएंगे, पैन इंडिया काम करती हुई नजर आती है और काफी बेहतरीन ब्रोकिंग फर्म है। जैसे एंजल ब्रोकिंग है वैसे ही यहाँ पर ये SMC GLOBAL SECURITIES है। खुद का ऐप, खुद का वेब, सब चीज यहाँ पर आता हुआ दिखाई देता है।
इंडस्ट्री का पी पच्चीस का है, ये केवल छह के पी पे मिल रहा है। माइक स्मॉल कैप कंपनी है, ओके, माइक्रो कैप कंपनी है बल्कि, और ऐसी ही कंपनी याद रखिए एक कुछ टाइम पहले बताई थी शेयर इंडिया, ओके, और वो शेयर क्या भागा है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, लगभग 200 गुना पैसा दो सौ परसेंट के रिटर्न मिले हैं। सेम यहाँ बात करें तो यहाँ पर भी शेयर माइक्रो कैप है, जब शेयर भागना शुरू करेगा बेहतरीन रिटर्न मिलते हुए नजर आएंगे। 87 का प्राइस, प्राइस है, 95 52 वीक हाई है, ओके, बुक वैल्यू के आसपास ही शेयर चल रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू 220 है, मतलब एट एटी सेवन से 220 भी जाती है तो कितना लगभग 300% के रिटर्न तो यही हो गए, ओके, और लगभग लगभग 250% के रिटर्न हो गए। प्लेजिंग की बात करें, कंपनी के PROMOTERS ने 8.65% के शेयर यहाँ पर अपने प्लेस कर रखे हैं और यहाँ पर शेयर लगातार खरीदते जा रहे हैं। डेट की बात करें, डेट यहाँ पर काउंट नहीं करेंगे क्योंकि मार्जिन देते हुए नजर आते हैं, लोन देते हुए नजर आते हैं, तो यहाँ पर डेट की हम बात नहीं करेंगे। पीजी रेशियो कम है, प्रॉफिट अच्छा खासा पिछले पाँच साल का है, पाँच साल का यहाँ पर सेल्स बढ़ रही है, सब चीज यहाँ पर अच्छी नजर आ रही है और शेयर जब से आया है, ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं केवल कंसोलिडेशन मोड पे ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब देखिए यहाँ पर कंपनी के सेल्स, कंपनी की सेल्स देखेंगे, कंपनी की सेल्स लगातार यहाँ पर बढ़ी और इस बार की भी सेल्स यहाँ पर हाईएस्ट एवर है जो कि पिछले 12 क्वार्टर में नहीं आई। कंपनी के नेट प्रॉफिट देखिए 9 करोड़ से 41 और 37 करोड़ के आसपास हो गई है। मार्जिन कंपनी के अच्छे खासे है ईयरली बेसिस पे जो कि 24% के आसपास है। तो शेयर यहाँ पर किसी भी तरीके से यहाँ पर कम नहीं नजर आता। इसके अलावा ईयरली बेसिस पर परफॉर्मेंस देखेंगे, 296 करोड़ रुपए की सेल्स लगभग 1100 करोड़ रुपए की सेल्स में तब्दील हो गई है। 4 करोड़ का प्रॉफिट 300 करोड़ में पहुंच गया है और नेट प्रॉफिट जो घाटे में था वो यहाँ पर लगभग एक सौ चौहत्तर, एक सौ तिरपन करोड़ रुपए के प्रॉफिट में आ गया है। तो कंपनी जो अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रही है, क्वार्टरली बेसिस पे दे रही है, ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस अच्छा दे रही है, तो यहाँ पर शेयर यहाँ पर कंसोलिडेशन का मतलब है ये कंसोलिडेशन को देख के ये कुछ इन्वेस्टर्स थे वो तो भाग गए, ओके। और याद रखिए जब भागते हुए नजर आते हैं ना आप, जैसे आप कभी आपने आजमाया होगा, आपने शेयर खरीदते हैं तो तुरंत ही गिर जाता है, ओके, और जैसे ही बे-, बेच देते हैं, ओके, वो भाग जाता है। तो इसी तरीके से काम होता हुआ नजर आता है। शेयर में अब भागने की चांसेस हैं, गिरने के चांसेस नहीं है, क्योंकि जितना होना था उतना ये हो चुका है। कंपनी के बात करें सीएजीआर की, तो 31% के सीएजीआर से कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है। आ, यहाँ पर बात करें कंपनी के बैलेंस शीट रिजर्व्स देखिए लगभग 1000 करोड़ रुपीस के आसपास के रिजर्व्स है। बोरोइंग कंपनी के 497 करोड़ रुपीस के आसपास की है, 1 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में, 171 करोड़ का इन्वेस्टमेंट और 1200 करोड़ रुपए के आसपास का कैश पड़ा हुआ है। कैश है, रिजर्व्स है, बोनस भी मिलना है। कंपनी डिविडेंड बाईबैक की बात करें तो कंपनी ने जुलाई 15 को यहाँ पर बाईबैक भी किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अ, इसके अलावा बात करें बोनस, 2012 में कंपनी ने बोनस भी दिया है, डिवीजन भी हुआ है शेयर्स का।
ओके, कंपनी के डिविडेंड की बात करें, एक रुपए का यहाँ पर डिविडेंड भी मिला है। तो यहाँ पर सब चीज अच्छी नजर आती है। जब सब चीज अच्छी नजर आती है तो शेयर को बेचा नहीं करते, शेयर को थोड़ा सा वेट करते हैं, थोड़ा सा देखते हैं और फिर जब शेयर भागेगा तो अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न बनता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं कंपनी PROMOTERS ने होल्डिंग बढ़ाई है, सब बढ़ाई है। यहाँ पर देखिए एक चैनल बनता हुआ नजर आ रहा है जो कि एक पैरेलल चैनल है। ओके, जब और, और राइजिंग चैनल कह सकते हैं इसे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये राइजिंग चैनल का मतलब होता है यहाँ से तो ये ब्रेकडाउन देता है। ओके, यहाँ पर देखिए यहाँ से निकलता हुआ नजर आता है, बट जैसे ही इसके अं-, अं-, अंदर करता है, आता है ना, तो तेजी होती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर देखिए ये इसी तरीके का पैटर्न बना रहा है। As well as main important level की अगर मैं बात करूं तो मेन इंपॉर्टेंट लेवल ये वाला है 92 93 रुपीज के आसपास का, ये लेवल इसने निकाला। ओके, और मैं एक लेवल ये भी नजर आता है 90 रुपीज के आसपास का। ये दो तीन लेवल यहाँ पर निकाले तो शेयर यहाँ पर सीधे सबसे पहले 104, उसके बाद 108 और शेयर यहाँ पर रुकने नहीं वाला। शेयर फिर यहाँ से अच्छा खासा मूवमेंट देता हुआ नजर आएगी। और 115 रुपए पे अगर शेयर कंपनी खरीद रही है तो ऑब्वियस सी बात है शेयर यहाँ पर ऊपर जाना है, शेयर को नीचे नहीं जाना। बीस तीस परसेंट के रिटर्न तो ये हो गए और चीजें यहाँ पर रुकनी नहीं है, चीजें और ऊपर जानी है, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर एक्यूमुलेशन हुआ है ना एक से दो महीने के अंदर अंदर PROMOTERS के थ्रू, FIIS के थ्रू, और यहाँ पर जिस तरीके से शेयर बेचे गए और पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है, तो ये नजर आता है कि शेयर केवल ऊपर जाना है। ये केवल कंसोलिडेशन फेज था जो गुजरता हुआ नजर आता है और जब ऊपर शेयर भागेगा तो अच्छे खासे रिटर्न मिलेंगे। क्या खरीदना है, क्या मेरे पास है? बिल्कुल मेरे पास शेयर है। ओके, काफी टाइम से मैंने होल्ड कर रखे हैं शेयर, एक साल लगभग हो गया मुझे एक कंसोलिडेशन देखते देखते। तो यही पेशेंस टेस्ट करता है, बट जब शेयर भागता है तो उसी तरीके के रिटर्न भी मिलते हैं। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो मिलते हैं। So thank you so much, God bless.